हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो कि किल्न से रिलेटेड है, हमारे rotary kiln से। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, हम इस वीडियो में ये डिस्कस करेंगे कि rotary kiln का जो Support Roller होता है उसकी जो width होती है, यानी कि उसकी जो चौड़ाई होती है, वो Tyre के width से हमेशा ज़्यादा ही क्यों होती है, ऐसा क्यों रखा जाता है, क्या है इसके पीछे का रीज़न, ये इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। इंटरव्यूज़ में भी इस क्वेश्चंस को काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, तो इसके बारे में आपको पता होना बहुत ही ज़रूरी है।
तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ।
1000
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक।
Rotary kiln में जो Support Roller होता है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है जो कि हेल्प करता है और मेंटेन करता है rotary kiln की स्टेबिलिटी को और उसके अलाइनमेंट को। तो जैसे कि हम जानते हैं, जो हमारा rotary kiln होता है, rotary kiln का जो वेट होता है, पूरा का पूरा वेट जो है ये Support Rollers पर ही आता है, यानी कि Support Rollers ही rotary kiln के वेट को बियर करते हैं। अगर हम बात करते हैं 350 TPD kiln की, तो वहाँ पर जो Support Rollers का width होता है वो 680 mm होता है, जबकि अगर हम Tyre की बात करें तो Tyre का जो width होता है वो 620 mm होता है, यानी कि Support Roller का width जो है वो 60 mm ज़्यादा है आपके किल्न के Tyre से। तो चलिए बात करते हैं इसके पीछे के रीजंस के बारे में। Support Rollers का चौड़े होने का सबसे पहला रीज़न जो है वो ये है लोड डिस्ट्रीब्यूशन। जो Support Rollers होते हैं वो किल्न के टोटल वेट को बियर करते हैं, जितने भी Support Rollers होते हैं वो, है ना, किल्न के साथ साथ उसके अंदर के जो मटेरियल को प्रोसेस किया जा रहा है उसके भी वेट को ये बियर करते हैं। तो ज़्यादा चौड़े Support Rollers होने की वजह से लोड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए जो लार्ज एरिया मिलती है हमें, है ना, ज़्यादा लार्ज एरिया यानी कि बड़ा एरिया अगर हमें मिलेगा लोड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए तो स्ट्रेस जो है वो कम होगा, है ना, क्योंकि अगर एरिया बढ़ेगा तो स्ट्रेस यहाँ पर कम होगा, जिससे कि वो आपके Support Roller के लिए सेफ होगा, उसके फेलियर होने को की पॉसिबिलिटी को कम करेगा। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट रीज़न है, जैसे कि हम सभी जानते हैं rotary kiln जो है वो मूवमेंट करती है, फ्लोटिंग करती है अपवर्ड एंड डाउनवर्ड। तो हमारा जो Support Roller है वो तो स्टेशनरी है, वो फिक्स रहता है, जबकि हमारा rotary kiln जो है वो अपवर्ड एंड डाउनवर्ड मोशन करता है। तो अगर Support Roller चौड़ा नहीं होगा तो आपके टायर्स जो होंगे वो क्या होंगे, अपवर्ड और डाउनवर्ड मोशंस के दौरान क्या होंगे कि उससे Support Roller से बाहर आ जाएंगे, है ना। यहाँ पर लोड डिस्ट्रीब्यूशन एरिया कम हो जाएगा, जिसकी वजह से Tyre में भी लोड एक्सेसिव लगेंगे उसके कुछ पोर्शन पे और Support Roller के भी कुछ पोर्शन पर एक्सेसिव लोड लगेंगे। कहने का मतलब ये है कि जब rotary kiln हमारी मूवमेंट करती है अपवर्ड साइड में या फिर डाउनवर्ड साइड में, तो ऐसे कंडीशन में ज़्यादा से ज़्यादा कांटेक्ट जो है वो Support Rollers पर रहे, ताकि किसी भी पोर्शन में Tyre के हो या फिर Support Roller के हो, ज़्यादा लोड किसी पर्टिकुलर एरिया में किसी पर्टिकुलर पोर्शन पे ना पड़े और लोड बहुत ही सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो पाए, जिससे कि हमारा इक्विपमेंट जो है Tyre और Support Roller ये दोनों सेफ रहे। तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर rotary kiln के Support Rollers की width को ज़्यादा क्यों रखा जाता है rotary kiln के Tyre के width से। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।